उत्तर प्रदेश में 2022 विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया और Samajwadi Party का कुनबा लगातार बढ़ता जा रहा है, लेकिन चंद्रशेखर आजाद ने एक बड़ा आरोप लगाया है, कहा है कि akhilesh yadav दलित विरोधी हैं। हमारे साथ राजभर जी हैं जो akhilesh yadav और चंद्रशेखर के बीच पैरोकार थे। सर, आरोप तो गंभीर लगाए गए हैं और चंद्रशेखर ने विराम भी लगा दिया है गठबंधन को लेकर, क्या कहना चाहेंगे?
कि असफलता इस बात का द्योतक है कि सफलता में कहीं ना कहीं कमी, सफलता पाने में कहीं ना कहीं हमारी कमजोरी है, या यूँ कह लीजिए कि आ, असफलता इस बात का द्योतक है कि सफलता के लिए प्रयास पूरे मन से हमने नहीं किया, वो हमारी कमी है, हम उसको स्वीकार करते हैं, और नहीं तो आज वो हमारे साथ होते।
बुरा लग रहा है उनके लिए?
बुरा क्या लग रहा है, हमारा भाई है, हमारे साथ रहता तो एक आनंद रहता, और उनकी कमी खल रही है हमको, ऐसा नहीं है कि कमी खल रही है।
कमी तो खल रही, लेकिन उन्होंने ये आरोप लगाया है कि akhilesh yadav की जो सोच है वो दलित विरोधी है, वो दलितों को साथ लेकर नहीं चलना चाह रहे हैं।
अखिलेश जी के साथ तो कम से कम हजारों दलित होंगे।
ये उन्हें कैसे समझाएँगे आप?
नहीं, देखिए, समझाना वोटर समझ गया है। भारतीय जनता पार्टी पिछड़े दलित का आरक्षण खत्म कर रही है, प्राइवेट में आरक्षण नहीं है, सारे विभाग प्राइवेट को कर रही है। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के संविधान को भारतीय जनता पार्टी नहीं मानती है। भारतीय जनता पार्टी पिछड़े दलित के ऊपर जुल्म जाती अन्याय अत्याचार कर रही है। इसे निजात दिलाने के लिए चंद्रशेखर जी भी मेहनत कर रहे थे, हम लोग भी मेहनत कर रहे थे, समाज को आ, जो जुल्म जाति अत्याचार हो रहा था उनके साथ होकर के लड़ भी रहे थे। तो आज के तारीख में समाज जागरूक है अपने आरक्षण को बचाने के लिए और संविधान को बचाने के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए समाज BJP का सफाया करेगा।
स्वामी प्रसाद मौर्य आ गए हैं, दारा सिंह चौहान आ गए हैं, राह कितनी आसान लग रही है 22 के लिए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो हवा बची थी, कुछ तो हवा हमने निकाल दी थी, जो बची थी वो हवा स्वामी प्रसाद मौर्य जी ने निकाल दिया है। अब प्रदेश में गांव में ये हल्ला है कि भाजपा गईल, भाजपा गईल, जहीं जाइए कहीं भाजपा गईल। रोज एक विकेट गिर रहा था, एक दिन स्वामी प्रसाद गिरा निकल के गिरा दी एक विकेट खट से, सब तब तक वो धर्म सिंह सैनी निकल गए, तब तक पता लगा दारा निकल गए, तब तक कितने विधायक निकलने लगे, एकदम भगदड़ सी मच गई। ये मैसेज पूरे प्रदेश में चला गया। और जो जिस पिच पर भारतीय जनता पार्टी खेलना चाहती थी वो अपने खेल में ही फंस गई। ये लड़ाई अगड़ा बना पिछड़ा कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने, जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में, जो पिछड़ों का सत्ताईस परसेंट आरक्षण और दलितों का आरक्षण साढ़े बाईस परसेंट जो लूट लिया था, फिर दोबारा भर्ती की छः हज़ार भर्ती, बाईस हज़ार आपने लूटा, तेईस हज़ार और छः हज़ार भर्ती कर रहे हो, तो ये साबित हो गया कि हमने लूटा था। ये जग जाहिर हो गया। वही छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति के सवाल पे जब हम लड़ रहे थे तो लोग कहते थे कि इसे बोलते हैं। जब सात लाख बच्चे सामान्य वर्ग के थे तो उनको सात सौ करोड़ बजट दिया जाता है। पच्चीस लाख बच्चे पिछड़ी जाति के, उनको भी सात सौ करोड़। तो इसको लेके कि भाई जब सामान्य वर्ग के सभी बच्चों को छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति दे रहे हो तो पिछड़े जाति को भी दो। तो उस समय जब हमारे समाज के जो पिछड़े समाज के लोग BJP में थे तो लोग कह रहे हैं भाई आप स्वतंत्र हो, अपनी पार्टी है, हम लोग अपनी पार्टी के फोरम पर रखेंगे। वो लोग अपनी पार्टी के फोरम पर रखते रहे, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, जिसका खुलासा यानी स्वामी प्रसाद मौर्य जी निकलने के बाद डंके की चोट पर ललकार करके माइक पर बोल रहे हैं कि यहाँ पिछड़े दलित आ, का हिस्सा लूटा जा रहा है, इनकी उपेक्षा होती है, जिसका प्रमाण योगी जी ने खुद दिया कि भारतीय जनता पार्टी के लोग आ, सोफा पर बैठते हैं और केशव मौर्य को स्टूल पर बैठाया जाता है। एक डिप्टी सीएम पिछड़ी जात का कितना बड़ा अपमान है। वहीं स्वतंत्र देव पटेल एक भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेश के, भारतीय जनता पार्टी के लोग सोफा पर बैठते हैं, उनको फाइबर की कुर्सी बैठाई जाती है।
कहाँ आपने तस्वीर देख ली स्टूल और फाइबर की कुर्सी की?
दिखा दें आपको मोबाइल से निकाल के भाई, कभी दिखा देते हैं।
बिल्कुल देखना चाहेंगे हमारे दर्शक।
ये हम ही नहीं, पूरा देश जानता है, पूरा देश जान गया है कि फाइबर की कुर्सी पर स्वतंत्र देव पटेल को बैठा दिया और केशव देव मौर्य को स्टूल पर बैठा दिया। ये स्थिति है। ये पिछड़े समाज का अपमान है ना। सत्रह सौ थाने हैं, उसमें हिस्सेदारी देने की बातें नहीं करती BJP. पचहत्तर जिले हैं, उसमें हिस्सेदारी नहीं। आठ सौ छब्बीस ब्लॉक हैं, उसमें नहीं। तीन सौ पचास तहसीलें हैं, उसमें हिस्सेदारी नहीं। अट्ठारह कमिश्नरी, उसमें हिस्सेदारी नहीं। और जब हक की बात करिए तो कहते हैं कि यादववाद Samajwadi Party में था, उस समय तो छः डीएम थे और आज इक्कीस डीएम ठाकुर हैं। अब ठाकुरवाद कोई नहीं कर रहा है BJP वाला कि ठाकुरवाद हो रहा है। अब जबान बंद हो गई है, मोतियाबिंद हो गया, दिखाई नहीं दे रहा है। खुशी दुबे ब्राह्मण है, ससुराल आती है बेटी चार दिन पहले, एक एनसीआर भी नहीं। आज साल भर से ऊपर वो जेल में है। उसको जेल में परिवार के लोग माफिया हो सकते हैं, गुंडा हो सकते हैं, उस बेटी का क्या कसूर है? और वहीं पच्चीस हजार का इनामी योगी जी का बिरादर दस महीने से क्रिकेट के खेल में है और खुशी दुबे वो जेल में है।
ये क्या दिखता है? ये भारतीय जनता पार्टी ने बता दिया कि हम पिछड़े दलित ब्राह्मण विरोधी हैं, हम पिछड़े दलित ब्राह्मण को देखना नहीं चाहते हैं। वही योगी जी करते रहे। और भारतीय जनता पार्टी ने, मैं तो सुनता था आप लोगों के चैनलों पर कि मथुरा, अयोध्या, काशी, योगी जी हियाँ लड़ेंगे, हुआ लड़ेंगे, और भारतीय जनता पार्टी ने उनको खुद पहुंचा दिया गोरखपुर, उनके घर। और 10 तारीख को, 10 मार्च को 10 बजे गाना बजेगा उत्तर प्रदेश में कि चल सन्यासी मंदिर में।
तो ये राजभर जी हैं जिनका साफ तौर पर कहना है कि 10 मार्च को 10 बजे गाना बजेगा कि चल सन्यासी मंदिर में। अब देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार 10 मार्च को निष्कर्ष क्या निकलकर सामने आता है और उत्तर प्रदेश में कौन सी पार्टी की सरकार बनती है। बाबूलाल के साथ अभिषेक पांडे, Daily Insider, लखनऊ।
यूपी और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.